निवस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मा रोक्स की यूटूब एज्यूकेस्टने चनल में है तो आज के डू लेक्चेरियों हम ऐसे प्राब्लेम के बार में डिसकस करने वाले हैं कि जो आज की modern lifestyle के इंदर काफी ज्यादा देखने को मिल रही हैं जैसी की ठकावट ज काफी जैदा कमजोर रहती है और उसके करण बहुत सरे कॉम्प्लिकेशन्स जो यह वह देखने को मिलते हैं तो यह प्राब्लेम को solve करने के लिए कौन सी दवाईया यूज कर सकते हैं तो उसके बारे में हम डेटेल में सीखते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं कमजोर और ठकान के बारे में तो ऐसे आपको सीखना है बहुत सरी दवायो के बारे में बीमारयो के बारे में तो आप मेडिसिन कूर्स को जोइन कर सकते हैं फार्मरोक्स के अब उपर तो यह कूर्स को जोइन करने के लिए आप हमें वाट्सैप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल application को आप download कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो बाद है topic प्योड समझते हैं कमजोर या फिर थकान के दवायू के बारे में और ये problem के बारे में सबसे पहले basic जानकारी हम लेते हैं तो कमजोर या फिर थकान को medical terms के अंदर लिथार जे या फिर laziness कहा जाता है कि जो आपको लंबे समय तक रहती है और ऐसी medical condition के जिसके अंदर आप काफी ज़्यादा weakness फिल करते हैं सरेर में energy कम है मनलब कि काफी ज़्यादा आपको थकावाट महसूस होती है फिर काफी ज़्यादा आप जो वो laziness ज़्यादा फिल करते हैं आलस आती है सुस्ती आती है तो उसके हम कुछ symptoms देखे तो सबसे पहला symptoms है कि काफी ज़्यादा आप थक जाते हैं कुछ भी आपने physical activity की या फिर काम कुछ करते भी नहीं फिर भी आप काफी ज़्यादा थकावाट महिसूस करते हैं second symptom हम देखे तो सामाने दुर्बलता या फिर कमजोरी ज़्यादा आप महिसूस करते हैं काफी आप अपने आपको जो वो weak feel करते हैं कि जैसे कुछ भी आप काम अच्छे से नहीं कर पाते तीसरा हम देखे तो लेथार या फिर laziness मनलब कि बहुत ज़्यादा सुस्ती या फिर आलस आती है मनलब कि आपको कुछ भी काम करने का मन नहीं होता अच्छे से काम कोई करना जा हो आप तो भी वो नहीं कर पाते बिकॉस कि आपको जो वो सुस्ती आती है आलस जैसे आप फिल करते हैं फिर बार बार जो हो आपको infection हो जाते बिकॉस आपकी immunity जो कम रहती है और immunity कम होने के करन कोई भी infection आपको बहुत जल्द लग जाते है जैसे कि कोई bacterial infection है viral infection है वो आपको बहुत जल्द जो हो लहो जाता है फिर decrease ability to think मतलब कि जो सोचने की समता जो होती है किसी भी इंसन की वो कम हो जाती है फिर छटा हम देखे एक reason या फिर symptom तो वो है कि decrease ability to work मतलब कि जो काम करने की समता होती है किसी भी इंसन की वो जो हो कम हो जाती है कि चाहे वो male है या फिर female है दोनों के अंदर ये complications जो वो देखने को मिलती है फिर अब उसके कुछ reason हम देखे तो पहला जो reason है वो है immunity जो है आपके कम होना कि कमजोर immunity वाले जो लोग होते हैं उनको ये problem काफी ज़्यादा सदाती है फिर second हम देखे तो कोई बीमारी में से आप recover हुए है कि मानलों के लंबे समय देख आप कोई बीमारी से पीडित थे और वो बीमारी में से अभी recover हुए है तो भी आपको थकान कमजोरी जैसा मैसूस होता है तीसरा हम देखे तो जो nutritional deficiency होती है मतलब कि सरीर में जो पोसक तत्वों की कमी होती है प्रॉपर आप ऐसा diet नहीं ले पाते कि जिसके करण आपको सही nutrients मिले तो उसके करण भी ये problem जो हो सकती है कि specially आप ऐसा खाना खाते कि जो specially junk food type का है fast food type का है कि जिसमें कोई proper nutrients आपके सरीर को नहीं मिलते है और उसके करण भी आगे जाके ये problem जो आपको हो सकती है फिर कुछ दवायों के side effects के करण भी ये problem होता है कि मानलो आपने कोई antiviral medication ली है और उसकी पूरी थैरा पी चली थी और वो खतम होने के बाद भी आपके सरीर में काफी ज़्यादा weakness लेती है एंटी बेक्टेरियल कुछ दवाय ये ली थी उसको लेने के बाद भी ये problem होती है तो ऐसे बहुत सरे अलग-अलग class के medications होते है कि जिनके side effects के करण भी थकावाट कमजोरी जैसा जो हम feel करते है फिर कुछ बीमारियों की condition के जैसे कि कोई high cholesterol वाला patient है hypertension का patient है, diabetes का patient है या फिर sugar का problem वाला कोई patient की जिसके sugar कई बार बढ़ जाती है या फिर sugar कई बार कम हो जाती है kidney related कोई problem है या फिर अस्थम, आस्ट्रो, कलसर तो जैसे कोई भी बीमारी आपके सरी के अंदर है तो जो रोग की जो स्थीती हम कहते हैं, उसके करण भी आप ये problem जो है, फिर जो major depressive disorder जो कहा जाता है कि जो depression type का problem है, उसमें भी ये एक symptom देखने को मिलते हैं तो ये एक reason बनता है कि अगर किसी को mental health related problem है, तो भी ये थकान कमजूरी जैसा लोग मैसूस करते हैं फिर ये काफी एक बड़ा reason है, कि थकावाट या फिर कमजूरी के लिए, कि आपकी नींद जो ही हो पूरी नहीं होती है कि जो 8 गंटे की proper sound sleep होनी चाहिए, आपके गहरी नींद आनी चाहिए 8 गंटे की, वो किसी को नहीं आती और उसके करण भी ये problem होता है, कि आपकी नींद पूरी नहीं होती है तो दूसरे पूरे दिन जो आप जो काफी weak फिल करते है, थकान जैसा फिल करते है, आला साथी है, सुस्ती जैसा आप महिसूस करते है और उसका एक सबसे बड़ा reason होता है, नींद पूरी नहोना तो ये problem को diagnose कैसे गर सकते है, कि कैसे हम reason पता लगा सकते है, कि कौन से कारण से आपको ये problem हो रही है तो सबसे बड़ा patient की medical history चेक करना जरूरी, कि अगर कोई ऐसा complaint करते है, कि उसको काफी ज़्यादा ठकावट रहे थे है, कम जूरी ज़्यासा फिल होता है तो उसका एक proper medical history चेक करनी चाहिए, patient counseling करना चाहिए, कि past में कोई बीमारी थी या नहीं, और वो बीमारी में उन्होंने कौन सी दवाई या वगेरा ली थी, तो वो सबच्चे से चेक करना होता है, कि जिसको हम एक patient counseling कहते है second physical examination से पता चल सकता है, कि proper आप उसकी physical health अगेरा चेक करो, तो भी idea आजाता है, physical examination के दोरान, blood test से idea आता है, कि क्या problem हो सकती है उसको, nutritional deficiency के लिए भी stripe के test करा सकते है, उसके अलावा blood sugar का test कराना काफी जरूरी रहता है, कि sugar बढ़ रही है, या sugar उसकी कम हो रही है तो sugar की जान जरूर से करानी चाहिए regularly, कि जिससे एक reason पता चल सके, कि sugar आपकी बढ़ रही है, या फिर sugar आपकी कम हो रही है फिर CT scan या फिर MR यहाँ पे करना जो हो काफी जरूरी बनता है, कि जिससे अगर कोई brain related हिस्सी हो, mental health related कोई problem हो रही है तो उसका भी हम एक proper diagnosis जो हो कर सकते हैं अब आते हैं उसके treatment के portion में, तो treatment में सबसे पहले जो patient है, या फिर जो भी ऐसा कोई feel कर रहा है, तो उसको पानी ज्यादा पीना है चाहिए अच्छी healthy diet लेनी चाहिए, आपका stress level जो कम करना चाहिए, कि stress के करन पे कई बार यह problem होती है तो yoga and meditation वगेर आप कर सकते हैं, आपका stress level जो हो कम हो फिर यहाँ पर treatment पर एक option है कि आपको नींद पूरी करनी चाहिए, उचित नींद लेनी चाहिए, जो 8 गंटी की proper नींद है वो पूरी करनी चाहिए और नींद आपकी पूरी नींद आपको doctor या फिर pharmacist को अच्छे से consult करके उस related medications जो वो start करनी चाहिए, जैसे आपकी नींद अच्छी आए फिर अब समझते है medicines के बारें के कौन सी दवया ली जा सकती है ये problem को solve करने के लिए है तो जो nutritional deficiency होती है खासकर या फिर जो metabolic problem होते है कि जिसके करन सरीर को energy नहीं मिल रहे तो वो energy के लिए जरूर है कि आप multi vitamin, multi mineral या फिर जो nutraceuticals product आते है वो आप use करे तो उसमें काफी popular product है Apex का कि जो है zincovid करके जो tablets आते हैं कि जो एक tablet आप ले सकते हैं पूरे दिन में कि दिन में कोई एक time आप fix कर दो उसी time पर ये medication आप लेते हैं Second हम देखे तो zincovid का ही syrup आते हैं कि कोई tablet लेने के लिए comfortable नहीं है तो उसका syrup अब ले सकते हैं कि जिसका dose रहता है 5-10 ml जितना रहता है पूरे दिन में तीसरा option है याप नियूरो काइंड गोल्ड के capsules का ते याप जो आप देख रहे हैं कि जो mankind की ये product है कि नियूरो काइंड गोल्ड के capsules तो ये भी एक capsule पर डे के हिसाब से जो है वो ले सकते हैं अगर ये suit नहीं करते है तो चौथा option बनता है हमारे पास वो है बेकाड एकसामिन के capsules का कि जिसका भी dose रहता है एक capsule पर डे के हिसाब से आप उसको ले सकते हैं पाँचवा option बनता है Supra Plus करके जो tablets हाती है कि जिसके manufacture है Abbott Pharmaceutical से तो ये भी आप ले सकते हैं कि जिसका dose रहेगा एक tablet पर डे और उसका content हम देखे तो उसके अंदर vitamins रहते हैं, minerals रहते हैं, trace elements and antioxidants वगेरा रहते हैं ठकावट वगेरा दूर करने में जो है वो काफी ज़्यादा ये medication आपको मदद कर दी है चछटा option है यहाँ पे Supradin Delhi करके जो tablets आती हैं तो वो भी आप similar dose में यूज़ करते हैं और उसके manufacture जो है, Bayer Pharmaceuticals उसके manufacture है, साथ वह option है Health OK tablets का कि जिसके manufacture है Mankind Pharmaceutical और ये एक nutraceutical product है कि जिसके अंदर natural ginseng रहता है, taurin रहता है, zinc, vitamin D and vitamin C जैसे ingredients उसके अंदर रहते हैं कि जो आपको काफी ज़्यादा energetic feel करने में जो है वो मदद कर दी है next यहाँ पे option हम देखे, तो वो है Max Rich डैली करके जो tablets आती है, capsules होगे रहती है Cipla Pharmaceuticals जो उसके manufacture है कि यह भी आप एक tablet या फिर एक capsule per day के हिसाब से जो वो use कर सकते है next option है, उसमें Max Rich Gold करके medicine आती है, तो वो भी आप similarly ले सकते हैं, एक capsule per day के हिसाब से उसको जो लेनी होती है next option हम देखे तो Dr. Redis Laboratory का यह product है कि जिसको Beco Zinc Z capsules कहा जाए कि जिसकेंदर multivitamin, multimineral है, antioxidant है और ginseng है, तो यह भी काफ़े एक popular nutraceutical है कि जो कमजोरी थकान वगेरा को दूर करने के लिए हम use कर सकते है next option देखे तो Sun Pharma का Revital H करके है कि जो male female दोनों के लिए है Revital H Delhi Health Supplements कि जो 60 capsule का आप यह packing देख रहे है और बाजू में Revital H woman करके भी जो product है तो वो भी जो use कर सकते है महिला है कि जो काफ़े कमजोरी थकान जैसा मैसूस करते है next जाइडस Cadillac का एक product है, super immune करके तो उसमें भी आप देखो तो एक काफ़े कुछ अलग ingredients है जैसे कि multivitamin, multivitamin, herbal ingredients उसके अंदर mix के गए हैं कि जो एक herbal immunity business के दौर पर आप use कर सकते हैं जैसमें vitamin C है, D, E and zinc वागिरा जो है वो present तो ये भी अच्छा option बनता है हमारे लिए कि अगर आप उस type का nutraceuticals लें कि जैसमें कुछ herbal ingredients भी हो natural तो वो भी हम यहाँ पर ये ले सकते हैं कि जिसका dose हम देखे तो one tablet per day के हिसाब से आप उसको consume कर सकते हैं next है aristopharmaceuticals का product देखे तो we total करें कि जिसके अंदर ginseng है with multivitamin and multiminerals फिर एक और यहाँ पर product है multi 3 tablets करके कि जो abandis life science जो उसको design करते हैं जिसके अंदर antioxidant है multivitamin और multiminerals जो है वो present है तो ऐसे समझें कि आपको detail में सिखना है बहुत सरी दवा यू के बारे में बीमार यू के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं pharma rocks के अब उपर तो यह course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link description box वगरा में मिल जाएगी so good luck and all the best